Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे दोस्तों LT Grade, जीआईसी प्रवक्ता और जीडीसी की नई भर्ती के बारे में, साथ ही साथ खंड शिक्षा अधिकारी की नई भर्ती के बारे में। क्योंकि जो एग्जाम कैलेंडर जारी किया यूपीपीएससी ने, इसमें इन्होंने बताया जरूर कि इसका अधियाचन यूपीपीएससी के पास है, लेकिन इसका एग्ज़ाम कब होगा इसके बारे में सूचना नहीं दी गई, क्योंकि कुछ न कुछ समस्याएं हैं इन भर्तियों के साथ और इसी वजह से ये बताया गया कि अभी हम इन परीक्षा तारीखों का ऐलान नहीं कर सकते। बहुत सारी डेट्स को आरक्षित रखा गया है और इन्हीं आरक्षित तिथियों में ये परीक्षाएं कराई जाएंगी। आप जब ध्यान से देखेंगे यूपीपीएससी का ये एग्ज़ाम कैलेंडर 2024 का, इसमें जो सभी भर्तियां हैं सब 2023 की हैं, चाहे वो आर ओ आर ओ 2023 हो, ठीक है, स्टाफ नर्स वगैरह हो या जो भी भर्ती हो। सिर्फ एक पीसीएस का भर्ती है जो 1 जनवरी 2024 को आया है नोटिफिकेशन, यही भर्ती 2024 का है। बाकी इस साल जो भी परीक्षा के बारे में बताया गया है सब 2023 की हैं, सब 2023 की हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो नए अधियाचन हैं वो यूपीपीएससी को नई भर्तियों के मिल नहीं पाए और जिन पदों का अधियाचन मिला हुआ है उसमें कुछ ना कुछ समस्या है, जैसे LT Grade जैसी प्रवक्ता में समकक्ष अर्हता का मामला है और इसके बारे में बताया भी यूपीपीएससी ने। बिल्कुल ये जो एग्ज़ाम कैलेंडर है यूपीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर है और देखिए उन्होंने सबसे पहले वाले पॉइंट में बताया कि राजकीय डिग्री कॉलेज की जो भर्ती है जीडीसी की स्क्रीनिंग परीक्षा से संबंधित प्रस्तावित नियमावली के उत्तर प्रदेश शासन द्वारा प्रख्यान किए जाने के पश्चात उपरोक्त परीक्षाएं यथासंभव उक्त आरक्षित तिथियों में कराई जाएंगी। तो आरक्षित तिथियों में एग्ज़ाम तो ये कराए जाएंगे, लेकिन जब नोटिफिकेशन आएगा, आवेदन होगा, तभी तो परीक्षा होगी। तो जो परेशानियां हैं जब तक वो दूर नहीं होंगी तब तक नोटिफिकेशन जारी नहीं होगा। तो पहले से कैसे बता दे लोक सेवा आयोग कि आपका एग्ज़ाम इस दिन होगा। तो स्क्रीनिंग परीक्षा संबंधी स्पष्टीकरण जब मिल जाएगा यूपीपीएससी को तो ये नोटिफिकेशन जारी होगा। और आगे बताया गया है, देखिए यहाँ पर राजकीय इंटर कॉलेज में प्रवक्ता, जैसे प्रवक्ता, LT Grade शिक्षक भर्ती और खंड शिक्षा अधिकारी, ये जो तीन भर्तियां हैं यहाँ पर जो प्रॉब्लम है वो है समकक्षता का, यानी कि समकक्ष अर्हता इन भर्तियों का अभी तक डिसाइड नहीं है। बिल्कुल यूपीपीएससी ने ऑफिशियली से बताया है और जब तक समकक्ष अर्हता क्लियर नहीं होगा ये जो विज्ञापन है LT Grade जैसे प्रवक्ता और खंड शिक्षा अधिकारी ये जारी नहीं किए जाएंगे। बहुत बार धरना हुआ, बहुत बार छात्र यूपीपीएससी पर गए, शिक्षा निदेशालय भी गए, लेकिन सिर्फ आश्वासन मिला, समकक्ष अर्हता वाला मामला अभी तक हल नहीं हो पाया। तो इसके लिए दोस्तों आप लोगों को भी कुछ स्टेप उठाने होंगे, अपनी बात को शासन तक मजबूती से रखना होगा। लोक सेवा आयोग का अब इसमें कोई खास रोल है नहीं, क्योंकि समकक्ष अर्हता का मामला शासन स्तर से निस्तारित होगा और जब तक ये मामला क्लियर नहीं होता है तब तक विज्ञापन नहीं आएगा। प्रयागराज में समय समय पर छात्र धरना प्रदर्शन करते हैं, आप लोगों को यहाँ पर शामिल होना पड़ेगा। जब आपके मुद्दे की बात हो तो आप खड़े होइए, थोड़ा सा समय दीजिए, अपना संख्या बल दिखाइए ताकि सरकार को लगे कि छात्र परेशान हैं और आपकी परेशानियों पर वो विचार विमर्श करें, तभी जाकर ये मामले हल होंगे। नहीं तो इसी प्रकार से साल दर साल बीतता जाएगा। पूरा 2023 बीत गया LT Grade विज्ञापन का इंतजार करते करते। 24 में भी जब नोटिफिकेशन आया एग्ज़ाम कैलेंडर का, इसमें भी सेम वही प्रॉब्लम है कि समकक्ष अर्हता हल नहीं हुआ है, बहुत सारी डेट्स आरक्षित हो गई हैं। देखिए लाइन से डेट्स आरक्षित हैं, जरूरी नहीं है कि इन सभी आरक्षित डेट में कोई ना कोई एग्जाम हो। यदि कोई विज्ञापन आ जाता है, आवेदन ले लिया जाता है, तैयारी सारी हो जाएगी एग्जाम कराने की, तो इनमें से किसी एक डेट में कोई एग्जाम कराया जाएगा। इधर भी देखिए बहुत सारे डेट्स जो हैं वो आरक्षित रखे गए हैं। तो अभी कुछ नहीं कहा जा सकता कि LT Grade जैसी प्रवक्ता, खंड शिक्षा अधिकारी और जीडीसी का नोटिफिकेशन कब तक आएगा। जो मामले फंसे हुए हैं उसको हल होने का इंतज़ार करना होगा और आप लोगों को भी अपने तरफ से इसके लिए कोशिश करनी होगी। आप देख लीजिए कांस्टेबल भर्ती में जो यूपी पुलिस की भर्ती का इस समय आवेदन चल रहा है, आयु सीमा में छूट को लेकर मांग इतना तेज हुआ कि एक ही दिन में एक्शन हुआ और तीन साल का अपर एज लिमिट में छूट हो गया। जब सब लोग एक साथ आएंगे, अपनी बात को शासन तक पहुंचाएंगे, अपनी परेशानी को बताएंगे, तो विचार जरूर होगा। बाकी ये तो ऑफिशियली बता दिया गया है कि यूपीपीएससी के पास अधियाचन है, वो नोटिफिकेशन निकाल सकते हैं। जो मामले हैं उसको क्लियर करने की आवश्यकता है। उम्मीद है कि ये सारे मामले जल्द क्लियर हो जाएंगे। इस साल ये जो सभी विज्ञापन हैं वो निकल जाएं, लेकिन आप जैसे भी इन सब मामलों में सहयोग कर सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं, ज़रूर करें। पढ़ाई तो ज़रूरी है ही, आप तैयारी करिए, लगातार तैयारी करिए, महीने में तीसों दिन पढ़िए, लेकिन कहीं कभी कोई ज़रूरत हो, कभी कहीं कोई बुलाए, स्पेशली आपके मुद्दे को लेकर, जैसे आप LT Grade का तैयारी कर रहे हैं, विज्ञापन नहीं आ रहा है, समकक्ष सरकार को लेकर शिक्षा निदेशालय पर कोई प्रदर्शन हो, यूपीपीएससी पर हो, तो आप थोड़ा सा समय निकाल कर वहाँ जा सकते हैं। बाकी आगे कोई और अपडेट, कोई और जानकारी निकलती है, सूचना आपको दिया जाएगा। आप हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। Thanks for watching.